Hello friends, welcome to Literary Love. Channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप कोई भी वीडियो कभी मिस ना करें। साथ ही अब आप हमें फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे अमेरिकन पोएट Walt Whitman की एक पोएम के बारे में जिसका नाम है Song of Myself. इसे पहली बार पब्लिश किया गया था 1855 में उनकी कलेक्शन Leaves of Grass में। लेकिन जब इसे पब्लिश किया गया था तब विटमैन ने इस पोएम को कोई टाइटल नहीं दिया था। 1881 में इसे पहली बार टाइटल दिया गया था Song of Myself. Friends, ये पोएम जो है इसकी एक ही बेसिक थीम है और वो है आइडिया ऑफ सेल्फ। इस पूरी पोएम में पोएट अपने बारे में बात करता है, वो खुद को डिस्क्राइब करता है, खुद को सेलिब्रेट करता है और खुद को सिंग करता है। उसकी पूरी पोएम में उसका फोकस सिर्फ खुद पर है। फ्रेंड्स, ये पोएम जो है ये ओरिजिनली 52 सेक्शंस की है, लेकिन बाद में इसे छोटा कर दिया गया और इसका जो फर्स्ट सेक्शन है वही लोग ज़्यादा पढ़ते हैं। फ्रेंड्स, Walt Whitman का जन्म हुआ था थर्टी फर्स्ट मई 1819 में और उनकी डेथ हुई थी 26 मार्च 1892 में। वो एक अमेरिकन पोएट, एसेइस्ट, जर्नलिस्ट और ह्यूमनिस्ट थे। साथ ही वो फ्री वर्स में लिखा करते थे और बहुत ही पॉपुलर होते थे उनके वर्क्स। इस वजह से उन्हें फादर ऑफ फ्री वर्स भी कहा जाता है। उनकी फेमस वर्क्स में Leaves of Grass, O Captain My Captain और When Lilacs Last in the Dooryard Bloomed, ये सभी शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब पोएम पर आते हैं और इसे लाइन बाय लाइन रीड कर समझने की कोशिश करते हैं। I celebrate myself and sing myself, यानी मैं खुद को सेलिब्रेट करता हूँ, खुद को मनाता हूँ। जैसे हम एक फेस्टिवल मनाते हैं, पोएट वैसे ही खुद को सेलिब्रेट कर रहा है। एंड सिंग Myself, मैं खुद को ही गाता हूँ, जैसे कि एक सॉन्ग की तरह। यानी पोएट कह रहा है कि मैं अपने लिए एक फेस्टिवल भी हूँ, एक सॉन्ग भी हूँ, मैं खुद को ही सेलिब्रेट कर लेता हूँ और खुद को ही गा लेता हूँ। And what I assume you shall assume. अब यहाँ पर पोएट जो है वो एक तरह से कमांड कर रहा है और कहता है कि जो कुछ भी मैं मानता हूँ या जो भी मैं सोचता हूँ वो तुम्हें भी मानना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा। एक कमांड है ये। और इसका रीज़न जो है वो नेक्स्ट लाइन में पोएट कहता है, for every atom belonging to me as good belongs to you. यानी कि मेरे शरीर का हर एक कण जो है वो उतना ही मेरा है जितना वो तुम्हारा है। यानी हमारी बॉडी के एटम्स जो हैं वो सिमिलर हैं और इसका कारण क्या है तो वो ये है कि हम एक ही जगह से बिलोंग करते हैं, यानी हम सभी अमेरिका के हैं। ये पोएम जब लिखी गई थी तो ये अमेरिकन ऑडियंस के लिए थी। तो पोएट का कहना है कि हम इसी मिट्टी से बने हैं, इसलिए जो हमारे एटम्स हैं वो भी सेम हैं, इसलिए तुम्हें मेरी बात से एग्री करना होगा, तुम्हारी सोच भी बिल्कुल मेरी तरह ही होनी चाहिए।
I loaf and invite my soul. Loaf का मतलब होता है घूमना, भटकना। तो पोइट कहते हैं कि मैं घूमता हूँ, भटकता हूँ और अपनी आत्मा को, सोल यानी आत्मा को मैं इनवाइट करता हूँ, उसे अपने पास बुलाता हूँ। I lean and loaf at my ease observing a spear of summer grass. साथ ही मैं घूमता हूँ, भटकता हूँ और झुककर गर्मी के मौसम में जो घास की नोक होती है उसे आराम से देखता हूँ, ऑब्जर्व करता हूँ। यानी यहाँ पर पोइट कह रहा है कि मैं नेचर को ऑब्जर्व करता हूँ। घास का ऊपरी हिस्सा जो है वो एक स्पीयर की तरह है। फ्रेंड, स्पीयर का मतलब होता है भाला। तो पोइट का कहना है कि जो घास का ऊपरी हिस्सा है वो बिल्कुल एक भाले की तरह नोकीला है और मैं उसे ऑब्जर्व करता हूँ। वो इसलिए क्योंकि मेरे पास खुद के लिए बहुत टाइम है। My tongue, every atom of my blood formed from this soil, this air. यानी मेरी ज़ुबान, मेरी बोली जो है और मेरे खून का हर एक बूंद, every atom of my blood यानी मेरे खून का हर एक बूंद जो है वो इसी मिट्टी से बना है और इसी हवा से बना है। यानी ये जो मेरा कंट्री है मैं उसी से बना हुआ हूँ। यहाँ की मिट्टी, यहाँ की हवा, इसी से मेरा ये शरीर बना है। Born here of parents, born here from parents the same and their parents the same. यानी पोइट का कहना है कि जो मेरे पेरेंट्स थे, मेरे माता पिता थे, उनका जन्म यहाँ हुआ है और जो मेरे ग्रैंड पेरेंट्स थे यानी मेरे माता पिता के भी जो पेरेंट्स थे उनका भी जन्म यहीं पर हुआ है। और साथ ही जो मेरे ग्रैंड पेरेंट्स के भी पेरेंट्स थे, जो थर्ड जनरेशन हुई, उनका भी जन्म यहीं हुआ था। यानी एक बहुत ही गहरा कनेक्शन है पोइट का इस कंट्री से, अमेरिका से। हर एक जनरेशन, जो पिछली जनरेशन है, उन सभी का जन्म यहीं से हुआ है। तो लाजमी है कि पोइट जो है वो अमेरिका से जुड़ा हुआ है और कहता है कि जो उसकी बॉडी है वो भी अमेरिका की मिट्टी और हवा से बनी है। I now thirty seven years old in perfect health begin. यानी मैं अब थर्टी सेवन साल का हूँ, सैंतीस साल का हूँ, बिल्कुल स्वस्थ हूँ और मैंने ये जो शुरू किया है खुद को सेलिब्रेट करना। क्या शुरू किया है तो हमने पहली लाइन में ही पढ़ा था कि I celebrate myself and sing myself. तो पोइट ने जो अपने आप को, अपनी कंपनी को एंजॉय करना शुरू किया है उसके बारे में पोइट कह रहे हैं। Hoping to cease not till death, और मैं ऐसा करता रहूँगा, कंटिन्यू करता रहूँगा कब तक, जब तक मेरी डेथ नहीं हो जाती, मैं मर नहीं जाता। यानी मैंने डिसाइड कर लिया है कि मैं अपनी कंपनी को एंजॉय करूँगा, खुद को सेलिब्रेट करूँगा और ऐसा तब तक होगा जब तक कि मैं मर नहीं जाता। अपनी पूरी लाइफ अब मैं यही करूँगा।
Creeds and schools in abeyance. Friends, creeds and schools इसका मतलब हुआ रिलीजन और कास्ट जो हमारी सोसाइटी को बांटते हैं। उसके लिए पोइट कह रहे हैं कि ये जो रिलीजन और कास्ट हैं ये एक तरह के लिए हमारे लिए रुकावट है। एबेंस यानी रुकावट है ये। Retiring back a while sufficed at what they are but never forgotten, यानी मैं कुछ देर के लिए रुकना चाहता हूँ और इन सभी को भूल जाना चाहता हूँ, मगर इन्हें भुलाया नहीं जा सकता, क्योंकि जहाँ भी मैं जाता हूँ वहाँ लोग इन्हीं के बारे में बात करते हैं। क्या उनका स्टेटस है या दूसरे का स्टेटस क्या है, सिर्फ इसी बात को डिस्कस करते हैं। इसलिए अगर इसे भूलना भी चाहें तो इसे भुलाया नहीं जा सकता। I harbour for good or bad, I permit to speak at every hazard, यानी मैं सही और गलत दोनों को ही स्वीकारता हूँ, उन पर विश्वास रखता हूँ। यानी ये नहीं है कि मैं सिर्फ अच्छाई की तरफ हूँ या सिर्फ बुराई की तरफ हूँ, मैं एक मिडिल में हूँ, दोनों ही चीज़ों के बीच में एक बैलेंस है मेरा। और साथ ही हर एक परेशानी पर या हर एक ख़तरे पर बोलने में मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। मेरे अंदर वो ताकत है, वो हिम्मत है कि मैं हर एक परेशानी के बारे में बात कर सकता हूँ, उसे डिस्कस कर सकता हूँ। Nature without check with original energy, और प्रकृति ने मुझे बिना रोक के अपनी एनर्जी, अपनी ऊर्जा दी है। यानी मैं जो नेचुरल एनर्जी है उससे भरा हुआ हूँ। तो जब मुझ मेरे अंदर इतनी ज़्यादा एनर्जी होगी तो आखिर मैं रुक कैसे सकता हूँ? मैं रुकूंगा नहीं, मैं आगे बढ़ता चला जाऊँगा और अपनी लाइफ को अपनी शर्तों पर एंजॉय करूँगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर ये पोएम ख़त्म होती है। इस पूरी पोएम में पोएट सिर्फ अपने ऊपर फोकस कर रहे हैं कि किस तरह आज 37 इयर्स होने के बाद उन्होंने ये डिसाइड किया है कि वो अपनी बाकी की ज़िंदगी अपने साथ बिताना चाहते हैं। और एक तरह से कहें तो ये एक बहुत ही स्पेशल बात है, क्योंकि आज के ज़माने में लोग दूसरों के बारे में अपनी फैमिलीज़ और अपनी लाइफ जो उनकी जॉब्स है उसमें इतना ज़्यादा खो गए हैं कि अपने बारे में सोचना उन्होंने बहुत कम कर दिया है। तो फ्रेंड्स, ये थी Walt Whitman की poem song of myself.